नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा आपका, कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट के जो आपके एग्जांपल्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे वन बाय वन। जैसे आपका एडर हो गया, सबट्रैक्टर हो गया, कंपैरेटर हो गया, एनकोडर हो गया। तो first of all I will discuss about the adder. अगर हम एडर की बात करें तो नंबर ऑफ एडर कितने होते हैं, टाइप्स ऑफ एडर कितने होते हैं। There are two types, first is what half adder and second is what full adder. तो अगर हम half adder की बात करें तो half adder में क्या बेसिकली होता है आपका, अगर हम एडर की बात करें तो there are two type of the adder. First is what half adder, full adder. First को क्या बोलते हो आप, half adder बोलते हो। सेकेंड को क्या बोलते हो आप, फुल एडर बोलते हो। एडर बेसिकली क्या होता है, बेसिकली यूज क्या होता है आपका, ऑब्जेक्टिव क्या होता है आपका एडर का, एडिशन ऑफ बिट्स। जब भी आप बिट्स के एडिशन की बात करो that means we are using the addition of bits. तो जब भी आप एडिशन ऑफ बिट्स की बात करो तो किसकी बात करोगे आप, एडर की बात करोगे, ध्यान रखना। अगर हम सब्ट्रैक्शन ऑफ बिट्स की बात करें तो then we talk about the subtractor. तो एडर के कितने टाइप्स को होते हैं, दो type, half adder and full adder. अगर हम half adder की बात करें कि आपका half adder क्या होता है बेसिकली, तो in case of the half adder, देखो फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा है आपका, half adder is a combination logic circuit. Means ये भी क्या आपका एक कॉम्बिनेशन लॉजिक सर्किट का एक पार्ट है विथ टू इनपुट, राइट। इसमें नंबर ऑफ इनपुट कितने होते हैं, टू इनपुट होते हैं, that is A and B, and have two output. इसमें नंबर ऑफ आउटपुट कितने होते हैं, टू होते हैं, sum and carry. Second point क्या होता है, the circuit that will add two bits. इसमें क्या होता है, एडिशन ऑफ टू बिट्स करते हो, right, and produce sum and carry bits. इसमें क्या होगा आपका, सम बिट प्रोड्यूस होगा और कैरी बिट प्रोड्यूस होगा, ध्यान रखना। और logic circuit which perform the addition of two bits is called the half adder. This is the simple definition of the half adder. अगर हम half adder का ब्लॉक डायग्राम की बात करें, this is your half adder. Number of input कितने हैं आपके, ए एंड बी, ए और बी आपके इनपुट्स है। मीन्स इनपुट्स क्या हो सकता है आपका, बिट्स होगा, ध्यान रखना, जीरो एंड वन इनपुट होगा आपका। और आउटपुट क्या होगा आपका, एक आउटपुट क्या आएगा आपका, सम आएगा, सेकंड आउटपुट क्या आएगा आपका, कैरी आएगा। मीन्स सम आएगा और कैरी आएगा, ध्यान रखना। जब भी आप एडिशन करते हो तो क्या होता है आपका, सम बिट आता है और you have to generate a carry bit. Means क्या करते हो आप, कैरी बिट को जनरेट करते हो। तो this is the output of the half adder. तो कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि number of output in case of the half adder circuit is what, तो ऑप्शन दिया होगा आपका टू थ्री फोर फाइव, तो कौन सा करेक्ट होगा, तो टू करेक्ट होगा, that is your sum and carry bit. This is your very very important point, ध्यान रखना। I think concept यहाँ पे क्लियर होगा आपका। अब देखते हैं इसमें अगर हम half adder की बात करें तो नंबर ऑफ इनपुट कितने हैं, नंबर ऑफ इनपुट कितने हैं, दो इनपुट्स हैं। तो देखो यहाँ पे दो इनपुट्स है, मीन्स एन इनपुट है तो पॉसिबिलिटी कितनी होगी आपकी, two to power n variable, two to power n possible combination. Means अगर दो इनपुट है तो पॉसिबिलिटी कितनी होगी आपकी, two to power two, that is your four. Means four combination आपके बनेंगे। कौन कौन से कॉम्बिनेशन बनेगा आपका, zero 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 one one zero one one. अगर ये आपके थ्री वेरिएबल है, थ्री इनपुट्स है, तो पॉसिबिलिटी कितनी होगी, two to power three, that means eight combination बनेंगे आपके, zero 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 one up to what, one one one. I think यहाँ तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो अगर आपके पास दो इनपुट्स है, ए एंड बी, वैल्यू क्या होगी, जीरो जीरो या तो zero one one zero and one one, तो फोर पॉसिबल कॉम्बिनेशन होंगे। इसके लिए हमें truth table बनाना होगा। और आउटपुट क्या आएगा, सम और कैरी आएगा। तो जब भी आप जीरो प्लस जीरो करते हो तो सम क्या होता है आपका, जीरो होता है, और कैरी क्या होता है आपका, जीरो होता है। तो सम की वैल्यू क्या होगी आपकी, जीरो होगी, कैरी क्या हो जाएगा, जीरो होगा। This is the output of what, when A is equal to zero and B is equal to zero, at that time sum bit also zero और carry bit also zero. This is the simple point regarding the half adder. आज जो नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं क्या इसमें, इसका truth table देख लेते हैं half adder का। ठीक है, अब half adder का truth table की बात करें तो half adder में truth table देख लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका, दिस इज योर ब्लॉक diagram, I think सभी बना लोगे आप। ए और बी इनपुट हो गया आपका, आउटपुट सम एंड कैरी होगा। अब देखो truth table क्या होता है आपका, अगर हम truth table की बात करें तो it's show the relation between the input and output. Means आपका जो truth table होता है उसको कैसे डिफाइन करोगे आप। कभी कभी मान लो बाय डिफॉल्ट आपसे पूछ लिया जाए what is the truth table, तो क्या होता है basically it's show the relation between the inputs and output. ये क्या करता है, रिलेशन को शो ऑफ करता है, किसके बीच के रिलेशन के, इनपुट एंड आउटपुट के रिलेशन के बीच में ये क्या करता है, रिलेशन को शो ऑफ करता है। इनपुट एंड आउटपुट के बीच में क्या रिलेशन है कि जब, जब आपका इनपुट जीरो जीरो होगा तो आउटपुट क्या आएगा, मीन्स इनपुट एंड आउटपुट के बीच में क्या रिलेशन है, ये कौन शो ऑफ करता है आपका, truth table शो ऑफ करेगा, ध्यान रखना। This is the simple definition of the truth table. अब देखो नंबर ऑफ इनपुट कितने हैं, दो इनपुट से हमने लिख लिया A and B, and output क्या होगा आपका, सम एंड कैरी, तो आउटपुट क्या हो जाएगा, सम एंड कैरी हो जाएगा। तो इनपुट देखो क्या हो जाएंगे आपके दो इनपुट से, तो पॉसिबिलिटी कितनी होगी फोर, तो zero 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 one one zero one one, this is the input. Then what about the output, means आपका केस वन लोग ऐसे एग्जाम में आपको पॉइंट अगर लिखना है तो case one when A is equal to zero and B is equal to zero, at that time what about the output. तो आपको जो सम की वैल्यू आएगी क्या आएगी और कैरी क्या आएगा, आपको ये डिफाइन करना पड़ेगा। तो सम के वैल्यू क्या होगी आपकी, जीरो होगी, कैरी इज ऑल्सो जीरो, क्योंकि जब भी आपकी दो बिट्स का एडिशन करोगे, जीरो प्लस जीरो करोगे तो सम कितनी वैल्यू आती है, जीरो आती है, कैरी क्या आएगा आपका, जीरो आएगा।
Second point, if the input A is equal to 0 and B is equal to 1, at that time what about the output? Sum is 0, sum is what 1 and carry is what 0. Means अगर आपका केस 2 क्या होगा आपका, when A is equal to 1, when A is equal to 1, sorry, A is equal to 0 and B is equal to 1, at that time what about the output? Sum is what 1 and carry is what 0. Means 1 plus 0 करोगे आप, 0 plus 1 करोगे तो क्या आएगा, सम की वैल्यू क्या आएगी आपकी, 0 प्लस 1 करोगे सम की वैल्यू क्या आएगी, 1 आएगी, कैरी की वैल्यू क्या आ जाएगी, 0 आएगी। तो जब भी आप 0 प्लस 1 करोगे तो sum is what 1 and carry is what 0। Third point क्या आएगा आपका, अगर A is what in case of the input A is equal to 0 and B is equal to, sorry, A equal to 1 and B is equal to 0, at that time what about the output? Sum is 1 and carry is also 0. Means sum की वैल्यू क्या होगी आपकी, 1 आएगी और कैरी क्या होगा आपका, 0 होगा। लास्ट केस में क्या आएगा आपका, when A and B both are equal to 1, means A की वैल्यू भी 1 हो और B की वैल्यू भी 1 हो, तो आउटपुट क्या आएगा आपका, सम की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, 0 होगी और कैरी क्या होगा आपका, 1 होगा। This is your very very important point, ध्यान रखना। तो 1 प्लस 1 के केस में सम की वैल्यू 0 होगी और कैरी क्या होगा आपका, एक कैरी जनरेट होगा, ध्यान रखना। जैसे आपने किया 0 1 और यहाँ पे क्या कर दिया 1 1, तो क्या हो जाएगा आपका, इसको ऐड करोगे तो क्या होगा, 1 प्लस 1 0 हो जाएगा और you have to generate 1 carry, that is 1, ये 1 आपका कैरी जनरेट हो रहा है, इसको बोलोगे आप कैरी। तो कैरी क्या हो रही है आपकी, फॉरवर्ड हो रही है, तो कैरी को आपने जनरेट किया तो 1 plus 1 0, again 1 plus 0 1 and 1 1 plus 1 again क्या होगा, 0 होगा, एक कैरी यहाँ पे आ जाएगा तो ये आ जाएगा आपको। तो इस चीज़ को ध्यान रखना आप। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, एक कैरी जनरेट हो रहा है, this is your very very important point. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कैरी की वैल्यू क्या हो रही है आपकी, 1 हो रही है। आई थिंक यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। This is the truth table of, of half adder. अब इसके लॉजिकल एक्सप्रेशन की बात करें तो इसका लॉजिकल एक्सप्रेशन को कैसे लिखोगे आपकी सम की जो वैल्यू आ रही है, सम का क्या लॉजिकल एक्सप्रेशन आएगा, कैरी का क्या आएगा। तो क्या करो आप, जहाँ जहाँ 1 है इसकी वेरिएबल को लिख दो, सम की चेक करो सम के टेबल में जहाँ जहाँ 1 है उसके रिस्पेक्ट में इनपुट देखो क्या आपका है, तो देखो यहाँ पे 1 है तो इसके रिस्पेक्ट में इनपुट क्या है आपका, ए की वैल्यू 0 बी की वैल्यू 1 है, तो क्या लिखोगे आप, ए बार बी, क्योंकि ए के आपका लो है और बी के आपका हाई है। ए की वैल्यू 0 दैट मीन्स लो और बी की वैल्यू 1 है that means high, that's why we are writing the A complement, इसको हम बोलते हो ए कॉम्प्लीमेंट। इसके लिए क्या लिखा आपने, ए कॉम्प्लीमेंट लिखा, और इसके लिए क्या लिख दिया आपने, बी लिख दिया, क्योंकि बी आपका हाई है लो नहीं है। तो अगर लो नहीं है तो क्या लिखोगे आप, सिंपल बी लिखोगे। अगर जो लो है तो इस पर क्या लगाओगे आप, कॉम्प्लीमेंट लगाओगे।
नेक्स्ट पॉइंट देखो आपका, और वन कहाँ पे आपका है, सेकेंड पॉइंट ये वन है यहाँ पे, जिसके लिए क्या लिखोगे, प्लस करके लिखो। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे आपकी हाई है और बी की वैल्यू क्या है, लो है, तो you have to write A B complement. This is the output of the, या you can say the this is the Boolean expression for the sum. उसी तरह you have to write a Boolean expression for the carry, means carry को हम सी लिख रहे हैं और सम को हम एस लिख रहे हैं, ध्यान रखना। तो कैरी में देखो वन कहाँ पे है, तो वन यहाँ पे है, तो कैरी के लिए क्या लिख दिया आपने, वहाँ पे वन वन, तो दोनों जगह वन वन है, तो वन वन के लिए क्या लिखोगे आप, A complement B complement, sorry दोनों वन है तो ऑब्वियस सी बात क्या हो जाएगा आपका, ए और बी आ जाएगा, ध्यान रखना। तो सम की जगह क्या आ जाएगा आपका, ए और बी आ जाएगा। अब देखो ये कौन सा आउटपुट है, अगर आपने लॉजिक गेट के लेक्चर को देखे होंगे तो देखो आउटपुट किसका है, this is the simple but nothing but the, ये किसका आउटपुट है आपका, एक जॉर गेट का आउटपुट है, ध्यान रखना। एक जॉर गेट का आउटपुट है, मीन्स आपका क्या आ जाएगा, इसको क्या लिख सकते हो आप, ए एक्सॉर बी, और ये किसका आउटपुट है आपका, एंड गेट का आउटपुट है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, एक एंड गेट लगेगा, ध्यान रखना। अगर इसका हम लॉजिकल सर्किट बनाना चाहे तो लॉजिकल सर्किट कैसे बनेगा फॉर द सम, तो सम के लिए जो लॉजिकल सर्किट होगा क्या हो जाएगा आपका, दिस इज द, ये आपका सम बिट यहाँ से आ जाएगा, और कैरी के लिए अप टू राइट द, और कैरी के लिए क्या लगाओगे आप, एंड लगा दोगे, तो क्या हो जाएगा आपका, ए और बी इनपुट हो जाएगा और ये सम आ जाएगा और ये कैरी आ जाएगा, ये आपका एक जॉर गेट आ जाएगा। तो यहाँ से आउटपुट क्या आएगा आपका, ए एक जॉर बी, और यहाँ से क्या आ जाएगा आपका, A and B. Simple circuit. इसी को देख के हमने क्या कर दिया, इसको लॉजिकल सर्किट बना दिया। तो देख सकते हो यहाँ पे सम की वैल्यू क्या आई है, A B bar plus A bar B, तो इसको क्या लिख सकते हो आप, ए एक जॉर बी। कैरी की वैल्यू क्या आ रही है आपकी, ए बी, दैट मीन्स आपका एंड गेट आ रहा है, और ये कौन सा गेट है आपका, एक जॉर गेट, ठीक है। सेम चीज़ आप बना सकते हो by using the K map, Karnaugh map, K map को यूज करके भी ये सारी चीज़ें आप बना सकते हो। तो इसमें नंबर ऑफ वेरिएबल कितने हैं, टू वेरिएबल है, तो टू वेरिएबल के लिए क्या करोगे आप, you have to draw K map, उससे भी क्या कर सकते हो आप, इसको बना सकते हो। तो देख सकते हो सिंपल यहाँ पे by using K map same expression आपका आएगा जैसे आपने वहाँ पे फाइंड आउट किया था। तो बाय यूजिंग के मैप के लिए क्या करोगे, आपका सेम एक्सप्रेशन आएगा। तो two variable K map draw करो आप, तो टू वेरिएबल के मैप, ठीक है, जैसे आपका ये सम एंड कैरी आया था, K map for the sum and carry के लिए आप ड्रॉ करो। तो दिस इज जो टू वेरिएबल के मैप, इस तरह से बॉक्स ड्रॉ करो, ए और बी आपका इनपुट हो जाएगा, वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है। तो बी बार बी हो जाएगा आपका, ए बार ए हो जाएगा। तो ये वाली वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, ए बार बी बार आ जाएगी। ये वाली वैल्यू क्या आएगी आपकी, ए बार बी आ जाएगा आपका, ठीक है। ये क्या आ जाएगा आपका, ए बार बी आ जाएगा। ये क्या होगा आपका, ए बी बार आ जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका, ए बी आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे जहाँ जहाँ आपका वैल्यू वहाँ वहाँ पे वन रख दो, बाकी रिमेनिंग जगह स्किप कर दो, तो क्या हो जाएगा आपका, वन यहाँ पे आ जाएगा, वन यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि सम की जो वैल्यू आई है क्या है आपकी, A B bar plus A complement B. तो ये आ जाएगा आपका सम का एक्सप्रेशन यहाँ से आ जाएगा।
उसकी वैल्यू लिख लो तो, क्योंकि कोई ग्रुपिंग नहीं हो रही। और कैरी के लिए क्या आएगा, कैरी की वैल्यू क्या आती है, सी की वैल्यू क्या आती है आपकी, ए डॉट बी। तो ए डॉट बी कहाँ पे आपका, यहाँ पे। तो कैरी के लिए ड्रॉ कर लो आप यहाँ पे कैरी के लिए। तो देखो ए बी सेम आपका, this is your B bar, ये आपका बी है, ए बार, तो ये क्या होगा आपका ए बार बी बार हो जाएगा, ये क्या होगा आपका ए बार बी हो जाएगा, ए बी बार हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका ए बी हो जाएगा। तो ए बी की जगह वन रख दो, बाकी इसकी वैल्यू आ जाएगी C equal to A B. तो same by using K map draw कर सकते हो या बाय यूजिंग सिंपल आप boolean function find out, find out कर सकते हो आप truth table से। So this is the logical diagram for the half adder. अभी क्या है आपका लॉजिकल diagram, अभी मैंने ड्रॉ किया था बिना truth table को देख के हमने बनाया था। तो this is the logical diagram of the half adder. तो क्या हो जाएगा आपका logical diagram of the half adder के ये सर्किट है, तो इसको बोलते हो आप half adder. ए बी आपका इनपुट है, सम की वैल्यू क्या आ रही है आपकी ए एक्सॉर बी बोल सकते हो इसको। एक्सपेंड करोगे तो क्या लिखोगे आप, A B bar plus A complement B. तो इसको बोलते हो आप एक्सॉर गेट बोलते हो, इसको बोलते हो आप एंड गेट बोलते हो, ध्यान रखना। तो कैरी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी ए बी। तो कैरी जो obtain through the AND gate, कभी कभी एग्जाम में आता है आपका कि सम जो आपका सम आउटपुट आ रहा है वो किसके, किस लॉजिक गेट के थ्रू आ रहा है, तो ध्यान रखना एक्सॉर गेट के थ्रू आ रहा है। और कैरी किसके थ्रू जनरेट हो रहा है, थ्रू द एंड गेट. तो जो आपका कैरी जनरेट हो रहा है आपका एंड गेट के थ्रू हो रहा है, और सम किसके थ्रू हो रहा है आपका एक्सॉर गेट के थ्रू हो रहा है, ये चीज़ ध्यान रखना। और सम का क्या आउटपुट आता है और कैरी का क्या आउटपुट आता है, तो ये चीज़ें ध्यान रखना। और कभी-कभी आपका सिंपल से क्वेश्चन आ जाता है, to realise a half adder circuit five two input NAND gate and NOR gate are required. कभी कभी पूछ लेता है कि आपको half adder circuit realise करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए नंबर ऑफ नैंड और नॉर गेट की कितनी रिक्वायरमेंट होगी, तो five two input NAND NOR gate are required, ध्यान रखना। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है रिगार्डिंग द half adder. इसी तरह हम फुल एडर की बात करेंगे, सबट्रैक्टर की बात करेंगे, मल्टीप्लेक्सर की बात करेंगे and other combination logic circuit की बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।